परवर्दिगारा अपनी इस मुलतमिस बंदी की आँखों को बीनाई अता करते जिस तरह तुने इसके कल्ब को नूर इमान से मुनवर किया है उसी तरह इसकी आँखों को भी मुनवर करते आँखों के तरह इसमार इसके का невान अता करते अफ़ स्पित अवड़ दो जो सबस्वे है. मेर सकते युसफ युज एक युझ की अवे कि तबले हो अप्राइब के छेन लिए में लिए लुए जोड़ा है हचाँ हचाँ हम ऐच्छ आषप आषब है सब दिखाई दे रहे हैं आप जोडे में तक भूझा दे लेऊ मैं रहे हैं भूझे आपकी किसी हो अर को देखो मैंने खुदा से दोगी थी कि मेरी इन बेनूर आंको को मुनाफर करें ताकि मैं आखरी बार अपनी यूसफ को और देख लो और देख लो और करता मुझे मौत आजाए अब जिननी भी मौलतें सिर्फ आपको देखना चाहती हूँ आए गर्म और हाइल होने वाले आसुओं मुझे क्या चाहते हूँ अमर के इस आखरी लमात में तो मुझे अपने यूसफ को खूब जीब बरके देख लेने तो इतमे नान रखो जुलेखा इरादा ए खुदावन्दी ये है कि वो तुम्हें दुबारा जिन्दगी अता करें ताके अजियत और इंतजार के इंतभील सालों का अजाला हो जाए इनायत खुदावन्दी देख रही है आपने देखा आपने देखा शुलेखा को बिनाई मिल गए क्यों नहीं पयामबर दुआ करता है तो खुदावन्दी आलम जरूर मुस्तजाब करता है बिनाई तो उसका अधनातरीन मौजजा है बिनाई तो तुम दोनों किंटी बूरी और कमज़र हो कईओण तुम दोनों ने पनी तमामळ मेरी खिंमत करते हैं मैं तुम दोनों को देख सकती हूँ, मैं आपको देख सकती हूँ आया आप पि लुट्फ औ इनायत खुदावन्दी का मुझाता कर रहे हैं मुझे क्या करना चाहिए, मैं किस तरह शुक्र अता करूँ आया सजदा करूँ तु काफी होगा हाँ, सजदा शुक्र बजा राओ कि बंदगी की खुबसूरत तरीन तजली सजदा है कि बंदगी होगा लुट कि रहे हाँ कि अच्छ राओ अर राओ काहिनान माबद आमून क्या देख रहे क्या अब भी शक की कोई गुंजाइश है मैं कुछ नहीं देख रहा अभी लम्हे भर पहले आपने मुझे हुश्यार का था बस अब मैं इतना भी एमक नहीं कि इस किसम के तमाजों पर यकीन कर लू उम्र भर के जूट और मुखरो फरेब ने आप लोगों को अंधा गुंगा और बहरा कर दिया है और अब आप लोग इस गुम्राही से कभी नहीं निकलेंगे किस चीज़ पर यकीन करना है मकाना है खुदा यक्ता की खुद्रत पर या जुलेखा की बिनाई पर हाँ मुझे दोनों पर यकीन नहीं मैं तो ये मानता ही नहीं किस लेखा कभी नाबीना भी थी लेखा की नाबीनाई का शहरा तो शेहर बर में है सब लोग जानते हैं अलबत्ता मुझे आप की बसारत पर शक जरूर हो रहा है आपको जलेखा के नाबी ना होने में शक है कोई बात नहीं आपको इस बात का तो यकीन है ना कि जलेखा जईव हो चुकी है अगर ये जवान औ खुबरू हो जाएं तो क्या फिर एमान ले आएंगे वो तो जाहिर है हल्कता मैं आपको ये यकीन चिला दूँ कि जिस दिन मुर्दे जिना होने लगे और तारीक की नूर हो जाएंगे तो सुलखा भी जवान हो जाएंगे कर दो को जाएंगे खो जाएंगे जाएंगे कर दो हुआ है कर दो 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 Christians कर दो कर मुची यकीन है कि युजार सरेवी यहेश मैंकर दोरम कर दो करेंशनिक से बाबया रजाड्य दो करेंश है विड़ा कायागा, वो जो जगी वीन है झाल जो झाल आपया नहा जो हम ड्राइबा एल 119 मारक्षय मुझागे व justement। झाल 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 बानु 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 क्या हुआ बानु गषणगान बानु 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 गषगें दिए मुझी ओ vivema और मुझी नच आप मारतों कि कर adapting dad किसमी खेड़ी ख nawet किसमी कि खाते है कि रिखास के आपके ऊव bert कि रुञास – कि बैँ द बता बता कि रिल शुट इन tym quickly खूब तो आख मा हूँ, दुलेखा कोई जवानी भी मिल गई मैं जानता था वो गल्ब जिसने हजारों बंदगाने खुदा को, कुफर औ शिर्क को बुद्परस्ती की जानिब तहरीक दी हो वो गल्ब कभी हिदायत के नूर से मुनवर नहीं हुआ करता अब भी नहीं चाहोगे के युजार सीफ के खुदा पर एमान ले आओ उस आजिस और मजबूर आमून की पैरवी और परश्टिश करो मैं, मैं तो युजार सीफ के पास जा रहा हूँ अब मैं मजब आमून की पैरवी नहीं करना चाहता हूँ आया, आया नभी खुदा इस गुनागार को कुबूर कर लेंगे खुषम्दीत, खुफू, खुषम्दीत खुषम्दीत, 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 I know I know यह नाकाबल यकीन है खुदा ऐसी नायत किसी किसी पर करता है खुदा तुमें बहुत पसंद करता है हुआ सिते हैं जार्ण लुदा विल्गों किस्वास प्रॉदा राब खुदा झाल खुदान भुदा गुदा लुदाय। शिल्ण आप शिल्ण खुदा खुदा चुदा बानो, आपको मुबारक हो खुशी है कि आपको दुबारा जवानी और खुबसूरती मिल गई मैं दीदा ही पीना और खुबसूरा चेहरा तो पहली भी रखती थी लेकिन तब मैं उसके खालिक को नहीं पहचानती थी मैं खुदावंद का शुक्रा दा करती हूँ कि जिसने इस गुनागार को अपनी इनायात के लाइख जाना हूँ बानो, जनाब युजार से इस जबराजे के पीछे तश्यीव फर्मा है और गालिबान बानो जुलेखा से मिलने का इरादा रखते हैं नहीं, अभी नहीं उनसे मास्तित कर लीजिए और फिलाल मुझे माफ रखें अगर इजासत फर्माएं तो मैं चंद रोज अपने खुदा के साथ तनहा रहना चाहती हूँ और सिवाए खुदा के किसी के बारे में सोचना भी नहीं चाहती मैं कुछ समझ नहीं पा रही इस इश्टेनाब की वज़ा क्या है मुझे खुद नहीं मालूम कि मुझे क्या होगे बस इतना जानती हूँ कि फिलाल उनसे मिलना मेरे लिए मुम्किन नहीं मेरी तरफ से उनसे मासरत कर लीजिएगा अब उनकी तबियत कैसी है कुछ बहतर हुई बहतर है, होश में आ गई है मैं उनसे मिल सकता हूँ फिलाल नहीं, वो आपसे मिलने से कासर है यानि वो मुझे से मिलना नहीं चाहती है वो कह रही है कि फिलाल उनका आपसे मिलना मुम्किन नहीं वो चाहती हैं कि चन्ड रोज अपने खुदा के साथ खल्वत में रहें वो तन्हा रहना चाहती है आपको उनकी इबास समझ में आई मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा नहीं आपसे मिलने के लिए उनकी वो बेता भी और नहीं इश्टनाब मेरा ख्याल है मैं जुलाखा के इस कैफियत को बाखूबी समझ सकता हूँ उन्हें तन्हा चोड़ दें मेरे ख्याल में उन्हें खुदा के साथ राज और न्यास के लिए तन्हाई की जरूरत है मामला क्या है? मुझे तो कुछ बताएं खुशा नसीब जुलाखा के ये साथत हर किसी को नहीं मिला करती वो सालों मारी मारी फिरी घर घर तलाश किया तब कहीं जाकर दर यूस्फ पर पहुंची है खस्ता और दर्मानदा देदार यूस्फ के उमीद में दक्कल बाब किया लेकिन वो जिसने दर्वाजा खोला यूस्फ से कहीं ज्यादा खुबसूरत हस्ती थी जिसने जुलेखा को कुबूल किया इनसाफ तो ये है के यूस्फ कुजा और जिबा-े-मुतलग खालिक यक्ता कुजा मुझे कोई हक नहीं कि मैं उस इनायतِ खुदावंदी पर जिब जुलेखा को नसीब हुई हस्त करूँ हस्त करना आसनात के शाहिन निशान है भी नहीं जुलेखा पर तो रश्क करना चाहिए वो दूसरे माशुक के साथ खल्वत गुजी है और मेरे ख्याल में ये खल्वत नशीनी और वज्द की कैफियत उन पर चालीस रोज तक तारी रहेगी चालीस रोज? हाँ, इससे पहले वो खल्वत नशीनी तर्क नहीं करेंगी साल हाँ साल, उन्होंने आपका इंतिजार किया है अब आपकी बारी है कि आपको चरसा उनका इंतिजार करें कि अब आपकी जयार कि आपकी आपकी में आपकी नहीं आपकी आपकी अब आपकी आपकी यहाँ आप रोक क्यों रही है माँ, कारवावलों ने बताया तो है वो भी आ जाएंगे, घबराने के कोई बात नहीं तो कहा है, आए क्यों नहीं अभी तक आ जाएंगे आप लोग अकेले क्यों आ गए थोड़ा इंतिजार कर लेते ताके फर्दन दाने याको भी साथ ही आ जाते अगर हम लोग किनान जल्द ना लोटते तो आप सब लोग भूग से मर चुके होते दूसरे ये, कि हमें ये नहीं मालूम था कि हमें वहां मज़ीद कितना लुग ना होगा वो लोग उन्हें ले गए और फिर हमारी मुलाकात ही नहीं हुई झाल कर दो देख रहे हो हुजरे के पास कुछ लोग हमारे मुन्तसर खड़े है हाँ अगर मैं गलत नहीं देख रहा तो बाबा भी निज़र आ रहे हैं ये धूल कैसी है दीना वो ही लोग है हाँ ये उठती हुए धूल चुपायों की ही है आग है वो लोग आग है दादाजान वो लोग आगाए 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 वो लोग आगाए कारवाओ वाले आगाए चलो उनके इस्तक्बाल के लिए चले चलो उनकी मदद करे आगाए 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 सलाम सलाम आप लोग इतनी देर से क्यों आए सांस तो लेने दो फिर वज़ा भी बता देंगे शलें खुदा कई शुक्रे देखा हाला कि बाबा उन लोगों के आने से बहुत खुश है लेकिन फिर भी उनसे मिलना नहीं चाहती वो तो जाहिर है वो इनसे नाराज जो है विन्यामीद, वागी लोग भी आ गए मैं बाबा की बास जाए रहा हूँ विए रहा हूँ तो बॉट है कि आप चाहिए अधिए है अधिए उर्च भी देशाल में को आप जा यहां जा जा है कि आपके आप अधिए ने फेल्ट भला जा इस तो बस्क्राइब करें अधिए है इस तो बाइए ना कैसे तुम को जाए है कैसे हूँ, हुशामदीद, मेरे भाइयों, हम ठीक हैं, हुशामदीद, मेरे बच्चों, हम सब फरिशान हो गए थे, हमारा कोई कुसूर ना था, हम तो मिसर पहुंचते ही गंदूम खरीद कर फॉरन वापस लोड़ना चाहते थे, लेकिन अजीजे मिसर नहीं हमें रोक लिया अजीजे मिसर को हम किनानी भाइयों की पजीराई करने का शौक हो गया था, वो तो अगर हम अजीजे मिसर से, आप लोगों के इंतिजार, भूक और परिशानी करने कहते, तो वो हमें अब भी नहीं आने देते बाबा कहा है, जिस रोज से आप लोग गये हैं, तब से परिशान इस रास्ते पर आँखे लगाए बैठे रहे, खास दोर पर उस तो जब किनानी आप लोगों के बगाए वापिस लोट कर आए, तो बहुत परिशान हुए अभी तब तो यहीं थे, जब तुम लोगों के तरफ से आसुदा खातिर हो गए तो अपने हुजरे में चले गए हाँ, हमने देखा था उन्हें, यानि बाबा अब भी हम से नहीं मिलना चाहते वो हगपर है, यूसफ की याद भूला देने वाली नहीं वो नहीं मिलना चाहते तो जबरदस्ती तो नहीं की जा सकती अहाँ, शावन, जानवरों को ले जाओ, चलो शावज, चलो, चलो, सब घर चलते हैं, चलो, आजो, आजो दीगर किनानियों को भी अपनी खुशी में शामिल समझे हमें खुशी है कि फर्दन्दान याकूब खेरियन से पहुँच गया पास गुजार है याकीब, खुटा आपको सलामत रखे, लोगों से कहिए कि वापस किनान चले चली आए वापस किनान चले अगर वो मिलना नहीं चाते तो तुम लोगों का फर्द बनता है कि उनसे मिलने जाओ, जाओ, जाओ जाकर उनकी एहवाल पूर्शी करो यह बात तो है बाबा हमें अंदर आने की अजाज़त है, हम अंदर आ सकते हैं दुरूद खुदावन बर नभी खुदा सलाम नभी अल्लाए दुरूद बर नभी खुदा सलाम भर पयाम बेर खुदा दुरूद बर नभी खुदा दुरूद बर नभी खुदा सलाम बाबा सलाम बाबा दुरूद ए खुदावंद हो तुम सब पर खुशों के लौट आए हम सब भी बहुत खुश है कि हमें दुबारा आपकी जारत नसीब हुई उमीद है नभी खुदा खेरियसे होंगे हम परिशान थे आने में देर क्यों कर दी अजीजे मिसर ने हमें रोक लिया था मेरा मतलब है हमें अपने पास महमान किया था हमें बहुत इज़त दी ये वो गन तुम्हें जो अजीजे मिसर ने हमें दी है बहुत उम्दा और लजीज है मसरूर कुन खुश्बू है कितनी निशादावर नवीद हया दे रही है इस कंदुम से बड़ी मानूस से खुश्बू आ रही है गोया किनानियों को सिंदगी लोटाती है अजीज मिसर तमाम मसाफिरों को इसी तरह नवास दे और ख्याम उताम करवाते हैं या सिर्फ तुम लोगों के साथ ही ऐसा किया है क्योंकि दूसरे किनानियों के साथ तो बजाहर ऐसा कुछ नहीं किया नहीं सिर्फ हम पर ही इनायात थी उनकी उन्होंने पूरे तीन रोस तक अपने कसर में हमारी बहतेरीन पजीराई की तुम लोगों ने पूछा नहीं कि एक ही शेहर के बाचिंदों से ये दो तरह के रोईयों की वज़ा क्या है वो कह रहे थे ये खुस्सी बरताओं हमारे यक्ता परस होने की वज़ा से है नहीं ये नहीं हो सकता तुमारे दीगर तमाम किनानी हम सफर साथी भी यक्ता परस थे नहीं नहीं यकिनन कोई और वज़ा होगी उन्होंने तो हता अपने मुशिरे खास को हमारी पजिराए पर मामूर कर रखा था मिसर एक अजीम सल्तनत और अजीसे मिसर एक अजीम और साहिब कुद्रत शक्सियत है फिर भला उन्हें बेवकट चराओं से क्या सरूगार या उन्होंने किसी खिसम का इजहार आशनाई नहीं किया नहीं किसी खिसम की शनासाई का इजहार नहीं किया अल्बत्ता मुझे और रुबीन को ऐसा लगा या तो हम उन्हें जानते हैं या फिर हमने उन्हें कहीं देखा है हमने बहुत सोजा लेकिन हमें कुछ याद ही नहीं आया उन्होंने इन इन आम उक्राम के वस तुम लोगों से कुछ नहीं चाहा कोई तवक्व, सवाल, तकाजा नहीं नहीं, वो इन तमाम चीजों से बेनियास थे भला वो हमसे क्या चाहेंगे हालांकि हजीज़ मिसर एक महरवान और फायाज इनसान थे लेकिन फिर भी हमें ज्यादा गंदुम नसीब नहीं हुई अगर आप और बिन यामिन भी होते हैं तो हमें दो हिस्से ज्यादा गंदुम मिल जाती कोई बात नहीं अगर हर दफ़ा इतनी गंदुम भी ले आए तो हमारे गजारे के लिए काफी होगी अगले साल का फिर देखा जाएगा कि मश्यद ख़दावन दी क्या होती है